तो हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है एक न्यू वीडियो में। तो गाइज आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि आप लोग जो है तो अपने मोबाइल फ़ोन से किस तरीके से एक नया यूट्यूब चैनल बना सकते हैं। तो गाइज यहाँ पे तो आप लोग यूट्यूब चैनल बना लेते हैं, लेकिन उसमें कुछ इंपॉर्टेंट सेटिंग चालू करनी होती है जो आप लोगों को नहीं पता होता है। तो इसकी वजह से गाइज आपके चैनल पे ना तो व्यू आते हैं और ना ही आपका चैनल ग्रो होता है और ना ही सर्च में आता है। तो आज की इस वीडियो में हम आपको कंप्लीट जानकारी देने वाले हैं कौन-कौन सी इंपॉर्टेंट सेटिंग चालू करनी होती है।
Q
तो आप लोग वीडियो के एंड तक बने रहें और वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें। तो इससे पहले दोस्तों हमारे इस वीडियो को लाइक कर दें। अगर आप हमारे इस चैनल पे नए हैं तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पे प्रेस करके ऑल पे सेलेक्ट कर लें ताकि आपको इसी प्रकार की नई नई इंटरेस्टिंग वीडियो मिलती रहे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
गाइज यहाँ पे सबसे पहले आपको एक नया यूट्यूब चैनल बनाने के लिए एक जीमेल आईडी की ज़रूरत पड़ेगी। तो गाइज यहाँ पे जीमेल आईडी बनाने के लिए सिंपल सा प्रोसेस है। आप अपने जीमेल ऐप को ओपन करिए और यहाँ पे देख सकते हैं ऊपर राइट साइड में एक आपको लोगो दिखेगा, इस लोगो पे क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे नीचे देख सकते हैं एड अनदर अकाउंट का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, इसमें आपको क्लिक कर लेना है। गाइस आपके सामने कुछ इस तरीके का ऑप्शन आएगा तो यहाँ पे गूगल का ऑप्शन देखने को मिलेगा, तो इसी में आपको क्लिक करना है। उसके बाद आपको एक नया जीमेल आईडी बनाने के लिए यहाँ पे क्रिएट अकाउंट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, इसी में आपको क्लिक करना है और उसके बाद फॉर my self इसमें आपको क्लिक करना है। फर्स्ट नेम और लास्ट नेम डालने का ऑप्शन आ जाएगा। तो यहाँ पे फर्स्ट नेम में आप अपना नाम भी डाल सकते हैं या फिर डायरेक्टली चैनल का नाम डाल के यहाँ बना सकते हैं। तो गाइस सिंपली मैं यहाँ पे अपने चैनल का नाम हूँ टेक्निकल एसके के नाम से मैं ये चैनल बना रहा हूँ। तो ऊपर फर्स्ट नेम में टेक्निकल डाल देता हूँ, लास्ट नेम पे एसके। उसके बाद सिंपली नीचे आएंगे, यहाँ पे नेक्स्ट का आइकन दिखेगा, इसमें आपको क्लिक कर लेना है। उसके बाद गाइस यहाँ पे आपको डेट ऑफ बर्थ डालनी होगी अपनी और यहाँ पे जेंडर, तो यहाँ पे जेंडर पे क्लिक करेंगे। उसके बाद आप मेल फीमेल जो भी हैं यहाँ से सेलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद गाइज यहाँ पे सभी डिटेल डालने के बाद नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। सकते हैं जैसे नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे कुछ इस तरीके का इंटरफेस यहाँ पे देखने को आएगा। तो यहाँ से देख सकते हैं ये आपकी जीमेल आईडी बन के आ गई है। अगर आप अपने मनपसंद की जीमेल आईडी बनाना चाहते हैं तो यहाँ पे यूज मोबाइल का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो इसमें आपको क्लिक करके यहाँ पे यस यूज नंबर पे क्लिक करना है। आपके जीमेल आईडी पे पहले से नंबर था वो यहाँ पे शो करने लगेगा। अगर आप नंबर से बनाना चाहते हैं तो यहाँ पे यही नंबर पे एक ओटीपी जाएगा। तो यहाँ पे नीचे देख सकते हैं नेक्स्ट का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, इसमें आपको क्लिक करना है।
उसके बाद कुछ इस तरीके का इंटरफेस आएगा, स्क्रॉल करके नीचे आ जाना है। यहाँ पे I agree का ऑप्शन देखने को मिलेगा, तो इसमें आपको क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं एक आपको यहाँ पे स्ट्रॉन्ग पासवर्ड क्रिएट करना होगा। तो गाइस आप अपने हिसाब से आप जो भी पासवर्ड बनाना चाहते हैं तो यहाँ पे अपने जीमेल आईडी का पासवर्ड बना लीजिए। दोस्तों यहाँ पे पासवर्ड डालने के बाद सिंपली यहाँ पे नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक, मेरी जीमेल आईडी बन चुकी है, यहाँ पे लिख के आ रहा है, देख सकते हो।
करना है।
उसके बाद नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद कुछ इस तरीके का इंटरफेस आएगा, आपको सबसे नीचे आ जाना है और यहाँ पे I agree वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पे देख सकते हैं हमारे जीमेल आईडी बन के कंप्लीट हो चुकी है। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये हमारी जीमेल आईडी बन चुकी है, एक नई जीमेल आईडी। सिंपली करना क्या है, बैक आ जाना है और अपने यूट्यूब ऐप पे आ जाना है। तो चलिए दोस्तों मैं अपने यूट्यूब ऐप को ओपन कर लेता हूँ। देख सकते हैं एक आइकन दिखेगा, तो इसमें क्लिक करना है और उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं मैनेज योर अकाउंट, तो यहाँ पे एक एरो का निशान देखने को मिल जाता है, इसमें आपको क्लिक करना है। अब गाइस भी जीमेल आईडी होगी तो यहाँ पे शो करेगी।
कि जितनी
तो गाइस हमारा ये सबसे नीचे ये जो मैंने टेक्निकल एसके के नाम से अभी नई जीमेल आईडी बनाया है वो यहाँ पे सबसे नीचे शो कर रही है, तो इसको आपको सेलेक्ट कर लेना है जो आपने नई जीमेल आईडी बनाई है। उसके बाद एक बार फिर से इस आइकन पे क्लिक करना है और उसके बाद यहाँ पे नीचे देख सकते हैं योर चैनल का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, इसमें आपको क्लिक कर लेना है। अब यहाँ पे देख सकते हैं गाइज, यहाँ पे आप चाहे तो अपने चैनल का लोगो भी लगा सकते हैं, या फिर अगर आप चैनल का नाम चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ पे ये पेंसिल का आइकन देखने को मिल जाएगा, तो इस पेंसिल के आइकन पे क्लिक करके नाम भी चेंज कर सकते हैं। लोगो लगा लेता हूँ जो कि मैंने पहले से बना के रखा है, तो यहाँ पे गैलरी पे चूज़ करके मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो गाइज मेरा लोगो मैंने पहले से बना के रखा था, तो इसको मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ। यहाँ पे देख सकते हैं ये हमारा लोगो है। उसके बाद ऊपर सेव का ऑप्शन है, उसमें सेलेक्ट कर लेना है। अब यहाँ पे देख सकते हैं गाइज हमारा लोगो लग चुका है हमारे चैनल का। उसके बाद नीचे यहाँ पे देख सकते हैं क्रिएट चैनल का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, तो इसमें आपको सिंपली गाइज क्लिक करना है। अब यहाँ पे देख सकते हैं हमारा चैनल बन के रेडी हो चुका है। तो गाइज अब आपको इम्पोर्टेंट सेटिंग करनी है, अभी कोई भी वीडियो अपलोड नहीं करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे एक पेंसिल का आइकन मिल जाता है, तो इसमें आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरीके का इंटरफेस आएगा। तो गाइज मैंने लोगो तो पहले से लगा लिया है। अब यहाँ पे देख सकते हैं डिस्क्रिप्शन है, यहाँ पे आप अपने यूट्यूब चैनल जिस भी रिलेटेड यूट्यूब चैनल है उसको यहाँ पे डाल सकते हैं। जैसे कि नमस्कार दोस्तों, आप जो भी डालना चाहते हैं यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में डाल सकते हैं। एक कैमरा का आइकन देखने को मिलेगा जो कि यूट्यूब बैनर होता है। तो कैमरा वाले ऑप्शन पे क्लिक करके यहाँ पे यूट्यूब बैनर भी लगा सकते हैं। तो गाइज मैंने पहले से YouTube channel YouTube बैनर बना के रखा है, तो उसको मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ। अगर गाइज आपको ये सब नहीं पता कि यूट्यूब बैनर कैसा बनाया जाता है, अगर गाइज आपको यूट्यूब चैनल बैनर बनाने का तरीका नहीं पता है तो इसके लिए मैं एक वीडियो बना दूंगा। तो यहाँ से मैं सेलेक्ट कर लिया है। अब यहाँ पे देख सकते हैं थोड़ा सा वेट करना है। अब हमारा यहाँ पे बैनर भी लग चुका है, ये गाइज आप देख सकते हो। उसके बाद दोस्तों आपको अपने क्रोम ब्राउज़र पे जाना होगा। तो चलिए मैं अपने क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेता हूँ। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे सर्च में लिखना है youtube डॉट कॉम, लिखने के बाद सर्च कर देना है।
है।
यहाँ पे देख सकते हैं कुछ इस तरीके से ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे गाइस देख सकते हैं ये जो हमारा पहला जीमेल, पहले का जीमेल आईडी था उसका लोगो था वो यहाँ पे देखने को मिल रहा है। इसमें क्लिक करेंगे और यहाँ पे देख सकते हैं मैनेज वाले ऑप्शन पे यहाँ पे एरो के निशान पे क्लिक करेंगे। जैसे क्लिक करेंगे अब जो मैंने अभी जी नई जीमेल आईडी को बनाया है उसको यहाँ से सेलेक्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं टेक्निकल एसके जो मैंने अभी जीमेल आईडी बनाया उसको मैं सेलेक्ट कर लिया है। उसके बाद इसको आपको डेस्कटॉप साइट पे सेलेक्ट करना है। तो यहाँ पे थ्री डॉट पे क्लिक करके डेस्कटॉप साइट पे यहाँ पे छोटा सा बॉक्स है, इसमें आपको क्लिक कर लेना है। तो ये डेस्कटॉप साइट मोड में ओपन हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे एक बार फिर से ये जो लोगो आपका यूट्यूब का दिख रहा है इसमें आपको फिर से क्लिक करना है। और उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं योर चैनल का ऑप्शन देखने को मिल रहा है, तो इसमें आपको क्लिक करना है। देख सकते हैं जो मैंने बैनर लगाया और लोगो लगाया ये दोनों यहाँ पे देखने को मिल रहे हैं। दोस्तों देख सकते हैं अब आपको यहीं पे इम्पोर्टेंट सेटिंग करनी है जो कि आपका चैनल जल्दी से सर्च में आए और व्यूज भी ज़्यादा आए। तो यहाँ पे ध्यान से वीडियो को देखना है। दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं कस्टमाइज चैनल का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, तो इसी में आपको क्लिक कर लेना है। इससे पहले गाइज आपको प्ले स्टोर से वाई टी स्टूडियो डाउनलोड करना होगा, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूं, आप वहां से डायरेक्टली डाउनलोड कर सकते हैं। और यहां पे आपको कंटिन्यू कर लेना है। देख सकते हैं आपको यहां पे तीन सेटिंग मिलेंगी, ब्रांडिंग और ये बेसिक इन्फॉर्मेशन, यहाँ पे तीन सेटिंग देखने को मिल जाती है। तो यहाँ पे यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं यहाँ से आप अपना प्रोफाइल पिक्चर भी चेंज कर सकते हैं और यहाँ पे बैनर भी चेंज कर सकते हैं या फिर रिमूव भी कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं बेसिक इन्फॉर्मेशन है, तो यहाँ पे आप डाल सकते हैं अपने चैनल के बारे में, जिस भी रिलेटेड आपका चैनल है तो यहाँ पे डाल सकते हैं, नाम भी डाल सकते हैं, यहाँ पे डिटेल दे सकते हैं। उसके बाद गाइज यहाँ पे आएंगे एड लैंग्वेज का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, तो यहाँ से आप अपनी भाषा को भी सेलेक्ट कर सकते हैं। तो गाइज मैं इसमें क्लिक कर लेता हूँ और यहाँ पे ओरिजिनल लैंग्वेज का ऑप्शन देखने को मिलेगा, तो इसमें सेलेक्ट कर लेना, जो कि काफ़ी इम्पोर्टेंट है आपको वीडियो वायरल करने में। तो गाइज यहाँ पे हमारी हिंदी भाषा है तो मैं हिंदी को सेलेक्ट कर लेता हूँ, आप अपने हिसाब से यहाँ पे सेलेक्ट कर लीजिए।
गाइस यहाँ पे देख सकते हैं ट्रांजैक्शन लैंग्वेज, तो यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे इंग्लिश सेलेक्ट कर लेता हूँ।
इंग्लिश इंडिया यहाँ पे सेलेक्ट कर लेता हूँ। ऑप्शन और देखने को मिलेगा channel नेम, तो आप अपने channel का नेम भी यहाँ पे डाल सकते हैं। ये सभी डिटेल फिल करने के बाद आपको नीचे यहाँ पे देख सकते हैं डन का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, इसमें आपको क्लिक कर लेना है। अब यहाँ पे हमारी सेटिंग हो चुकी है, आपके channel का ये लिंक मिल जाएगा, चाहे तो यहाँ से कॉपी भी कर सकते हैं। उसके बाद ऐड लिंक, जो कि कुछ इस तरीके से जो ऐड होता है, तो यहाँ पे ऐड लिंक पे क्लिक करके यहाँ से लिंक को भी ऐड कर सकते हैं। जैसे कि मान लीजिए फेसबुक, इंस्टाग्राम जो भी आप ऐड करना चाहते हैं तो यहाँ से क्लिक करके ऐड कर सकते हैं। जैसे कि मान लीजिए आपको फेसबुक का लिंक यहाँ पे ऐड करना है तो सिंपली गाइज यहाँ पे आपको फेसबुक लिख देना है और आगे उसका यूआरएल डाल देना है। उसके बाद नीचे आएंगे, यहाँ पे कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन, तो यहाँ पे अपना कॉन्टैक्ट के लिए जीमेल आईडी भी दे सकते हैं, तो जो भी जीमेल आईडी देना है तो वो यहाँ पे अपने हिसाब से डाल दीजिए। उसके बाद गाइज आपको एक इम्पोर्टेंट सेटिंग करनी है। नीचे आ जाना, सबसे नीचे आएंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं एक सेटिंग का आइकन देखने को मिल जाएगा, इसमें आपको क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं एक channel का ऑप्शन देखने को मिलेगा, तो इस channel वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना। देख सकते हैं यहाँ पे तीन सेटिंग और देखने को मिल जाती है, तो यहाँ पे बेसिक इन्फॉर्मेशन और एडवांस सेटिंग और फ्यूचर एलिजिबिलिटी की यहाँ पे तीन ऑप्शन और देखने को मिल जाएगा।
ना है।
तो यहाँ पे गाइस सबसे इम्पोर्टेंट सेटिंग ये है कि कंट्री आपको सेलेक्ट करनी है, आप किस कंट्री से हैं, इंडिया से हैं या फिर जो भी आपका कंट्री है वो यहाँ पे सेलेक्ट कर ली है, तो आप अपना कंट्री सेलेक्ट कर लीजिए जिस भी कंट्री से हैं आप। तो हम यहाँ पे सेलेक्ट कर लेते हैं, इंडिया से हैं हम, तो इंडिया सेलेक्ट कर लेते हैं।
बाद दोस्तों
नीचे देख सकते हैं कीवर्ड्स, तो यहाँ पे कीवर्ड्स आपको डालने हैं जो कि आपका channel सर्च में आए। यहाँ पे कीवर्ड काफ़ी महत्वपूर्ण है आपके channel को ग्रो करने के लिए, तो यहाँ पे अपने हिसाब से डाल लीजिए। जैसे कि मान लीजिए हमारे channel का नाम है टेक्निकल एसके, तो पहले तो हम टेक्निकल एसके डाल देंगे, फिर एसके डाल देंगे, फिर टेक्निकल डाल देंगे, मतलब पाँच छः टैग यहाँ पे आपको लगा लेना है ताकि आपका channel सर्च में आए। उसके बाद गाइज यहाँ पे देख सकते हैं एडवांस सेटिंग का ऑप्शन है, इसमें आपको क्लिक करना है। गाइज यहाँ पे देख सकते हैं मेड फॉर किड्स, यानी कि आप अगर बच्चों के लिए वीडियो बनाते हैं तो यहाँ पे यस पे सेलेक्ट करें, नहीं तो नो पे ही रहें, क्योंकि बच्चों के पास वीडियो जाएगी तो वो वीडियो देखेंगे नहीं, तो आपका वीडियो वायरल नहीं होगा।
देने
उसके बाद नीचे आएंगे, यहाँ पे देख सकते हैं सब्सक्राइबर काउंट, यानी अगर आप अपने सब्सक्राइबर दिखाना चाहते हैं ऑडियंस को तो यहाँ पे टिक रहने दीजिए, अगर नहीं दिखाना चाहते हैं तो इसको अनटिक कर दीजिए। अपना सब्सक्राइबर दिखाएंगे तो आपके 10-50 सब्सक्राइबर रहेंगे तो आपकी वीडियो कोई भी नहीं देखेगा।
दीजिए।
तो अभी आपका नया channel है तो इसको हाइड कर दीजिए, तो इसको अनटिक कर लेना है। तो यहाँ पे गाइस देख सकते हैं जो हमारी तीसरी सेटिंग है, तो यहाँ पे फ्यूचर एलिजिबिलिटी की है, तो ये फर्स्ट स्टेप हमारा इनवैलिड है और सेकंड वाला अभी नहीं है। तो गाइज यहाँ पे आप 15 मिनट से ऊपर वीडियो नहीं अपलोड कर सकते हैं और ना ही थंबनेल लगा सकते हैं।
तो गाइस इसको आपको ओपन करना होगा, सेकंड वाले पे एरो का निशान मिल रहा है, इसमें आपको क्लिक कर वेरीफाई फ़ोन नंबर का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, तो इसमें आपको क्लिक करके वेरीफाई कर लेना है।
लेना है।
तो सिंपली गाइज आपको यहाँ पे करना क्या है, आपको अपना मोबाइल नंबर डालना है और गेट कोड पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आपके मोबाइल नंबर पे ओटीपी सेंड किया जाएगा, उस ओटीपी को यहाँ पे डाल देना है। यहाँ पे देख सकते हैं फ़ोन नंबर वेरीफाइड हो चुका है। अब यहाँ पे आपका सेकंड भी वेरिफिकेशन हो चुका है, तो आप 15 मिनट की वीडियो भी अपलोड कर सकते हैं और साथ में ही थंबनेल भी यूज कर सकते हैं। उसके बाद गाइज यहाँ पे देख सकते हैं सेव का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, इसमें क्लिक करके जो भी आप डिटेल डाले हैं तो सेव कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं अपलोड डिफ़ॉल्ट्स, तो इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट सेटिंग है। आपको दो सेटिंग देखने को मिलेगी, तो इसमें आपको एडवांस सेटिंग में आ जाना, देख सकते हैं कैटेगरी का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, अभी नॉन है तो इसको आप जिस भी कैटेगरी का चैनल बना के रखे हैं, जैसे कि मान लीजिए हमारा टेक्नोलॉजी का है तो मैं टेक्नोलॉजी सेलेक्ट कर लेता हूँ, या फिर कार्टून का है, आपका जिस भी कैटेगरी का है आप यहाँ पे कर आप यहाँ पे कैटेगरी ज़रूर सेलेक्ट करिएगा।
यहाँ पे
तो चलिए मैं यहाँ पे सेलेक्ट कर लेता हूँ। यहाँ पे गेमिंग चैनल, कॉमेडी, म्यूजिक बहुत सारे मिल जाते हैं, तो आपका चैनल जिस भी कैटेगरी का है यहाँ से सेलेक्ट कर लीजिएगा। गाइस हमारा टेक्नोलॉजी से है तो हम यहाँ पे टेक्नोलॉजी सेलेक्ट कर लेते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं ये नीचे साइड सेव का ऑप्शन देखने को मिलता है, तो इस सेव वाले ऑप्शन पे क्लिक करके सेव सेव हो चुका है।
आपका कर
अब गाइज आपकी पूरी सेटिंग हो चुकी है, इंपॉर्टेंट सेटिंग। तो गाइज यहाँ पे देख सकते हैं डॉलर जैसे आइकन देखने को मिल जाएगा, इसमें आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पे देख सकते हैं गाइज यहाँ पे देख सकते हैं आपको youtub से पैसा अर्न करने के लिए यहाँ पे 1000 सब्सक्राइबर होना चाहिए और 4000 घंटे का वॉच टाइम यहाँ पे होना चाहिए।
यहाँ
यहाँ पे आप इतना फॉलो करने के बाद आपका चैनल मोनेटाइज हो जाएगा और आप youtub से पैसा अर्न कर सकते हैं। तो गाइज यहाँ पे देख सकते हैं एक सेटिंग और है, second step verification, second step verification कर लेना है। तो यहाँ पे सिंपल सा प्रोसेस है, आपको अपने जीमेल आईडी का पासवर्ड डालना है और इसको वेरीफाइड कर लेना है। तो फाइनली गाइज हमारी अभी सभी इंपॉर्टेंट सेटिंग हो चुकी है। अब आप अपने youtube channel पे वीडियो को अपलोड कर सकते हैं। तो चलिए चलते हैं youtub ऐप पे। तो youtub ऐप को ओपन कर लेते हैं, अपने youtube को ओपन कर लेना है और ये जो लोगो दिख रहा है इस पर क्लिक करना है और आपको यहाँ पे your channel वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है।
हूँ।
तो आपके सामने कुछ इस तरीके का आ जाएगा। तो यहाँ पे आपका पूरा चैनल देखने को मिल जाएगा। उसके बाद गाइज वीडियो अपलोड करने के लिए सिंपली देख सकते हैं यहाँ पे नीचे प्लस का आइकन देखने को मिल जाएगा, तो इसमें आपको क्लिक करना है। तो गाइज प्लस वाले आइकन पे क्लिक करने के बाद अगर आप शॉर्ट वीडियो डाल रहे हैं तो इसमें क्लिक करें, या फिर अपलोड वीडियो कर रहे हैं तो यहाँ पे क्लिक करके वीडियो को अपलोड कर सकते हैं।
तो गाइज आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं इसी प्रकार के इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तो जय हिंद, वंदे मातरम।